जय हिंद दोस्तों, आप सभी का स्वागत है अपने YouTube channel best study point में। दोस्तों आज मैं आप लोग के लिए मैथ का कुछ इंपॉर्टेंट प्रश्न लेकर के आया हूँ और अगर आप किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हो तो आपके लिए इंपॉर्टेंट होगा। तो चलिए देर ना करते हुए हम शुरू करते हैं, लेकिन शुरू करने के पहले आपसे मेरा रिक्वेस्ट है, अगर आप चैनल पर नए हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, चैनल सब्सक्राइब करें और वीडियो को अधिक से अधिक शेयर कर दे दोस्तों। तो चलिए देखते हैं पहला प्रश्न क्या है। पहला प्रश्न है आपका, सुरेश किसी काम को 12 दिन में तथा महेश किसी काम को 18 दिन में करता है, तो दोनों मिलकर के उस काम को कितने दिनों में पूरा करेंगे? चलिए सिंपल सा प्रश्न दोस्तों, सारे लोगों से बनना चाहिए, ठीक है। चलिए देखिए, सुरेश 12 दिन में, महेश 18 दिन में। अब यहाँ सुरेश लिखिए और यहाँ महेश लिखिए, ठीक है, हम शॉर्ट में लिख दिए। चलिए ये 12 दिन में करता है और ये 18 दिन में करता है। अब दोनों का LCM ले लीजिए, तो 12 और 18 का कितना आ जाएगा दोस्तों? तो आपका 36 आएगा, आ जाएगा LCM, ठीक है। और अब 36 LCM आया, अब इस 12 से 36 में भागा दीजिए, कितना आएगा? 12 तिया 36, और इस 18 से 36 में भागा दे दीजिए, कितना आ जाएगा? 18 दूनी 36। अब दोनों को जोड़ दीजिए, ठीक है, दोनों को जोड़ दिए, 5 आया, और इस ये जो कुल आया है, ठीक है, LCM आया है, इसे 5 से भागा दे दीजिए, तो दोनों का काम निकल जाएगा। दोनों मिल करके पूछ रहा है, इसलिए दोनों को जोड़ दिए, ठीक है। ये 3 दिन में करता है ये सुरेश, और महेश जो है सो 2 दिन में करता है, दोनों को जोड़ दिए, 5 आया, और टोटल काम 36 था, तो 36 में अब 5 से भागा दे देंगे, कितना आ जाएगा? पाँच सत्ते पैंतीस, अरे एक पूर्णांक पाँच, अरे सात पूर्णांक एक बटा पाँच, ठीक है। तो कितने दिनों में करेंगे? तो सात पूर्णांक एक बटा पाँच दिन में, यही आपका आंसर हो गया, ठीक है। देखिए कहाँ है, तो ए नंबर में दोस्तों। इस तरह से इसको इस तरह से भी बना सकते हैं दोस्तों, अगर आपको इस तरह से नहीं समझ में आया तो आप सिंपल सा भिन्न का जोड़ ले सकते हैं, जैसे एक बटा बारह प्लस एक बटा अठारह, ठीक है। सुरेश करता है 12 दिन में और महेश करता है 18 दिन में, तो दोनों का LCM ले लीजिए। अगर इस तरह आपको नहीं समझ में आ रहा है तो मैं बता रहा हूँ, दूसरा तरीका बता रहा हूँ, ठीक है। तो LCM लेंगे 36 आ जाएगा, लघुत्तम समापवर्तक ले लिए दोस्तों, ठीक है। तो बारह तिया छत्तीस, बारह से भागा देंगे छत्तीस में तीन गया, तीन बार, और ऊपर वाले से गुना किया जाता है तो तीन आ गया, और अठारह से भागा दिए छत्तीस में तो दो बार गया, और ऊपर से गुना करेंगे तो दो आ गया। अब आ गया पाँच बटा छत्तीस। अब ये उलट जाता है दोस्तों, ठीक है। तो ये छत्तीस बटा पाँच हो जाएगा, इसको भागा दीजिएगा तो पाँच सत्ते पैंतीस, एक पूर्णांक पाँच बटा पाँच, सात पूर्णांक एक बटा पाँच दिन, दोनों एक ही आ गया दोस्तों, ठीक है। या करके लिख दे रहे हैं हम, ठीक है। आप इस तरह से बनाइए या इस तरह से बनाइए, आपको जैसे सुविधा लगता है वैसे बनाइए, ठीक है। चलिए अगले प्रश्न की ओर चलते हैं दोस्तों। तो इसका सही आंसर क्या हो गया? सात पूर्णांक एक बटा पाँच दिन। तो दोनों मिलकर के उस काम को कितने दिन में करेंगे? सात पूर्णांक एक बटा पाँच दिन में। चलिए आगे बढ़ते हैं।
और दूसरे प्रश्न को देखते हैं दोस्तों, ठीक है। देखिए दूसरा प्रश्न क्या कर रहा है, सिंपल सा। देखिए दोस्तों, आज लाइट भी नहीं था, ठीक है, और इन्वर्टर भी पूरा डाउन था, गर्मी बहुत ज़्यादा थी, इसलिए मैं काम भी नहीं कर पाया, सुबह भी वीडियो नहीं ला पाया आज आप लोगों के लिए, और अभी भी लाना मुश्किल था। लेकिन देखिए अभी लाइट आ गया तो थोड़ा लेट से ही सही, लेकिन क्वेश्चन कुछ सोचा कि कुछ भी आप पढ़ लीजिए, नहीं के जगह कुछ भी पढ़ लीजिएगा, कुछ तो जानकारी हो जाएगी। चलिए इन बातों को छोड़िए, शुरू करते हैं। देखिए, यदि रमेश और सुरेश किसी काम को चार दिन में करते हैं, रमेश उसी काम को बारह दिन में करता है, तो सुरेश उस काम को कितने दिन में करता है? अब ध्यान दीजिएगा, क्या क्वेश्चन क्या कह रहा है दोस्तों, रमेश और सुरेश दो व्यक्ति हैं, ठीक है, एक काम को चार दिन में करते हैं, और यहाँ बोल रहा है कि रमेश जो है उस काम को अगर अकेले करता है तो बारह दिन में करता है, दोनों मिल के करते हैं, रमेश और सुरेश तो चार दिन में, और रमेश अगर अकेले करता है तो उसको बारह दिन में लगता है, तो सुरेश अगर अकेले करे उस काम को तो कितने दिन में करेगा? ठीक है, सिंपल सा प्रश्न है। रमेश को आर लिख दिए प्लस सुरेश को एस से लिख दिए, ठीक है, ये दोनों मिलकर के कितना दिन में कर रहा है? चार दिन में कर रहा है। चलिए इतना दूर समझ में आ गया। अब बोल रहा है रमेश, अब रमेश को यहाँ पर हम आर से लिख दिए और ये बारह दिन में करता है। अब दोनों का LCM ले लीजिए, LCM कितना आ जाएगा? तो बारह आ जाएगा। देखिए एक मिनट थोड़ा सा मिटाने दीजिए ना, फिर गड़बड़ा जाइएगा यहाँ पर, ठीक है। एक मिनट दोस्तों थोड़ा क्लियर कर देते हैं। अब क्या है, अब दोनों का आप LCM ले लीजिए, दोनों का LCM ले लीजिएगा तो बारह आ जाएगा। अब चार से भागा दे दीजिए बारह में, तो चार तिया बारह, और बारह से बारह में भागा दिए तो एक आ गया, ठीक है। अब यहाँ ध्यान दीजिएगा दोस्तों, ये रमेश और सुरेश दोनों है, और यहाँ रमेश के बारे में पूछ रहा है, ये रमेश अकेले है और यहाँ रमेश और सुरेश दोनों है, ठीक है। तो पूछ रहा है सुरेश के बारे में, अगर हम रमेश में रमेश घटा देंगे, ठीक है, इस रमेश और सुरेश में रमेश को घटा देंगे तो रमेश घट जाएगा, सुरेश सिर्फ अकेले बच जाएगा। यानी तीन में अगर एक घटा देंगे हम तो दो बच जाएगा। तो ये काम किसका आया? यहाँ रमेश और रमेश खत्म हो गया तो सुरेश बच गया, ये किसका काम हो गया? तो सुरेश का। तो दो दिन, ठीक है, तो दो काम। अब बोल रहा है सुरेश उस काम को कितने दिन में करेगा, तो सुरेश दो करता है और टोटल काम कितना है? बारह है। अब बारह में दो से भाग दे दीजिए, कितना आ जाएगा? तो छः दिन।
ठीक है, तो सुरेश उस काम को कितने दिन में करेगा दोस्तों? तो छः दिन में। यही आपका आंसर आ गया। सही आंसर क्या हो गया? तो छः दिन हो गया दोस्तों। चलिए, मुझे उम्मीद है आप लोग को समझ में आ गई। कुछ भी नहीं है दोस्तों, ठीक है, घटा देना है। जब यहाँ भी है रमेश और यहाँ भी रमेश है और सुरेश से करवाना है तो रमेश रमेश घटा दिए, ठीक है, तो तीन काम में दो काम, तीन काम में एक काम घटा दिए, ठीक है, दो काम बचा जो सुरेश करता है, ठीक है, सुरेश दो काम करता है और बारह टोटल काम बारह था तो बारह में भागा दे दिए दो से, तो छः दिन में सुरेश कर देगा। चलिए आगे बढ़ते हैं और तीसरे प्रश्न को देखते हैं। तीसरा प्रश्न है दोस्तों, एक मिनट देखिए, बोल रहा है मोती और रोहित एक नाली को अलग अलग दस दिन, दस और पंद्रह दिन में खोद सकते हैं। यदि पूरी खुदाई का व्यय चार सौ पचास रुपया हो तो रोहित को कितने रुपये प्राप्त हुए? ठीक है, सिंपल सा प्रश्न दोस्तों, और नहीं समझ में आ रहा है तो आप गौर से ध्यान से सुनिए दोस्तों, मैं क्या बता रहा हूँ। अगर नहीं ध्यान दीजिएगा तो फिर कोई फायदा नहीं होगी। मोहित और रोहित एक नाली को अलग अलग दस और पंद्रह दिन में, यहाँ मोहित लिख दिए, ये दस दिन में करता है, और रोहित को आर से लिख दिए, ये पंद्रह दिन में करता है, ठीक है। अब देखिए इन दोनों का आप LCM लीजिए, LCM ले लेंगे तो कितना आ जाएगा, तीस आ जाएगा। तो दस से भागा दे दीजिए तीस में तो तीन आएगा, और पंद्रह से तीस में भागा दिए तो दो आया। यहाँ तक तो सभी को समझ में आ गया, ठीक है। अब क्या है, नाली को अलग दस और पंद्रह दिन खोजा, पूरी खुदाई का व्यय चार सौ पचास रुपया हो तो रोहित कितने रुपये। अब दोनों मिलके करता है तो पाँच काम करता है, ठीक है, और कुल काम कितना है, तीस है। इतना तो समझ में आ गया। अब बोल रहा है, देखिए ध्यान दीजिएगा, तो रोहित को कितने रुपए प्राप्त होंगे, चार सौ पचास रुपया टोटल मिल रहा है। अगर पूरा खुदाई कर देता है दोनों मिलके तो चार सौ पचास रुपया मिल रहा है, तो रोहित को कितने मिलेंगे, तो कुल पाँच करता है लोग दोनों मिलके, और पाँच में रोहित, देखिए रोहित है, रोहित को मिलता है दो, कितना मिलता है, दो मिलता है, तो पाँच में दो रुपया समझ जाइए मिलता है, तो चार सौ पचास रुपया में कितना मिलेगा, तो चार सौ पचास, तो अब दो बट्टा पाँच आ जाएगा गुने चार सौ पचास आ जाएगा। सिंपल सा बात है। अब काटिए, पाँच नवा पैंतालीस, अब नब्बे दूनी एक सौ अस्सी, कितना मिल जाएगा, तो एक सौ अस्सी रुपया मिल जाएगा। मुझे उम्मीद है आप लोग को समझ में आ गई होगी दोस्तों। कुछ भी नहीं है, सिंपल सा है। ये लोग दोनों मिलके करता है पाँच काम, ठीक है। अब पूछ रहा है रोहित को, तो रोहित दो काम करता है, पाँच में दो काम करता है, तो पाँच रुपया, पाँच काम करता है जिसमें दो रुपया मिलता है, समझ जाइए। तो साढ़े चार सौ रुपया में कितना मिलेगा? बस पाँच में दो तो साढ़े चार सौ में निकाल दिए, तो एक सौ अस्सी रुपया। तो सही आंसर क्या आ गया? तो एक सौ अस्सी रुपया आ गया। कुछ भी नहीं, सिंपल था दोस्तों। चलिए आगे बढ़ते हैं और चौथे प्रश्न को देखते हैं। मैं अच्छे तरह से सारा चैप्टर पढ़ा दूंगा दोस्तों, आप लोग सिर्फ चैनल पे बने रहिए और थोड़ा आप लोग सपोर्ट कीजिए दोस्तों, शेयर कर दीजिए व्हाट्सएप पे, फेसबुक पे शेयर कर दीजिए, ठीक है, कि सारे छात्रों को फ़ायदा हो, कोई छात्र कमज़ोर नहीं रहे। देखिए चौथा प्रश्न है, ए और बी किसी काम को दस दिन और पंद्रह दिन में कर सकते हैं। दोनों ने एक साथ काम शुरू किया, परंतु दो दिन काम करने के बाद एक काम छोड़ दिया। ज्ञात कीजिए शेष काम बी ने अकेले कितने दिनों में किया। एकदम सिंपल सा प्रश्न है, लेकिन अगर नहीं समझिएगा तो नहीं बनेगा दोस्तों। इसलिए आप लोग ध्यान से सुनिए और इसको देखिए, ध्यान से देखिए दोस्तों, ठीक है। जो मैं बताने जा रहा हूँ आप लोग को ध्यान से देखिएगा, ठीक है। देखिए ए और बी, ठीक है, ए और बी ये दस और पंद्रह दिन में, यानी ए करता है दस दिन में और बी करता है पंद्रह दिन में। इतना समझ में आ गया। अब दोनों का हम LCM ले लेंगे, ठीक है, तो कितना आ जाएगा? तो तीस आ जाएगा। यहाँ तक समझ में आ गया। अब इस दस से तीस में भागा देंगे तो तीन बार में जाएगा, और इस पंद्रह से तीस में भागा देंगे तो दो बार, दो बार में जाएगा। अब ये दोनों जो है, ये कुल काम तो तीस था, ठीक है, ये काम कर सकता है तीन दिन में और बी कर सकता है दो दिन में। अब यहाँ बोल रहा है, ध्यान दीजिएगा, दोनों ने एक साथ काम शुरू किया, दोनों ने एक साथ काम शुरू किया, परंतु दो दिन के काम करने के बाद एक काम छोड़ दिया, एक काम छोड़ दिया दो दिन के बाद, लेकिन दो दिन तक तो दोनों साथ किया है, तो दोनों में दो से गुना कर दीजिए, दोनों दो दिन साथ किया ना जी, चलिए ठीक है, तो ये छः काम कर दिया और ये चार काम कर दिया, तो कितना काम हो गया दो दिन में? तो दस काम तो हमारा हो गया, और टोटल काम था तीस, तो शेष काम, शेष काम हमारा तीस में दस तो दो दिन में दोनों मिल करके कर दिया, तो दस घटा दीजिए, अब शेष काम बीस बचा है, ठीक है, इतना समझ में आ गया। अब बोल रहा है शेष काम बी अकेले कितने दिन में करेगा, तो बी कितना काम करता है, तो दो काम करता है, ठीक है। अब शेष काम बी को करना है, शेष काम बीस आया है, तो बी करता है दो काम, तो बी बराबर तो बीस बटा दो, ठीक है, इसको काट दीजिए तो कितना आ जाएगा दस दिन। तो बी शेष काम को कितने दिन में करेगा अकेले, तो दस दिन में करेगा। तो इसका सही आंसर क्या आ गया, तो दस दिन। मुझे उम्मीद है दोस्तों आप लोग को समझ में आ गई होगी। बस यही इतना ही समझना है। देखिए ए और बी काम दस और पंद्रह दिन में कर सकते, दोनों एक साथ काम शुरू किया, परंतु दो दिन बाद, दो दिन काम करने के बाद एक काम छोड़ दिया, एक काम छोड़ दिया, तो दो दिन अगर एक काम किया तो दो दिन एक किया तो बी भी तो किया होगा, तो दो दो दोनों से दो दो में गुना कर दिए तो ये छः आ गया और ये चार आ गया, यानी ये छः काम कर दिया, बी चार काम कर दिया, तो दो दिन में कितना काम हो गया, दस काम हो गया। तो दस काम हम टोटल काम में यहाँ पर घटा दिए तो बीस काम शेष रह गया। अब इस बीस को बी अकेले करना है, बी अकेले कितने दिन में करेगा, तो बी काम करता है दो काम करता है, तो बीस में दो से भागा दे दिए तो दस आ गया, यही आपका दस दिन सही आंसर हो गया। चलिए मुझे उम्मीद है आप लोग को समझ में आ गई होगी दोस्तों। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को शेयर कर दे और चैनल सब्सक्राइब कर ले। फेसबुक व्हाट्सअप जहाँ भी हो आपका ग्रुप हो वहाँ शेयर कर दे दोस्तों। चलिए थैंक यू, फिर मिलते हैं कल सुबह।